नमस्कार साथियों, पब्लिक 24/7 यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हमारे साथ श्रीमान तुफैल चतुर्वेदी जी, जो इस्लाम और कुरान का भारतीय या ये कहें हिंदू नज़रिया, उस नज़रिए से, उस नज़रिए को रखने के मामले में बड़े ही माहिर और उस्तादों की गिनती में आते हैं। आज उनसे हमारी एक चर्चा, कुछ विषय जो भारत के संविधान और इस्लाम और कुरान से संबंधित हैं, उनको लेकर चर्चा के लिए हम जा रहे हैं। श्रीमान तुफैल जी, तुफैल जी, हमारा आपसे एक पहला सवाल है कि इस्लाम और भारतीय संविधान की भारत के लोकतंत्र में क्या स्थान है, कौन सुप्रीमेसी रखता है, क्या इस्लाम सुप्रीम सुप्रीम स्थान पे है या संविधान?
बहुत अच्छा और गंभीर प्रश्न है, मगर इसका उत्तर दो टूक देने से पहले मैं थोड़ी सी इस्लाम के बारे में बात करना चाहूँगा। हमारी कठिनाई है कि, और हमारी क्या, विश्व भर में ये हुआ है, 1500 वर्ष से इस्लाम कार्य कर रहा है। मोहम्मद ने जब से इसकी घोषणा की थी और पांच नियम तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज तय किए थे और उसके डूज डोंट्स तय किए थे। इसके चिंतन के प्रति आग्रही और उसकी जिसे ईमानदारी से कहा जाए कि छान फटक, वो विश्व भर ने की ही नहीं। ये इतना हास्यास्पद है कि 300 साल क्रिश्चियंस ने क्रूसेड लड़े इस्लाम से, यरूशलेम के लिए लड़ाई लड़ी, मगर 300 वर्ष तक इसकी चिंता ही नहीं की कि लगातार ये झगड़ क्यों रहे हैं, आधार क्या है। पहली बार भारत में आर्य समाज, महर्षि दयानंद का जो ग्रंथ है सत्यार्थ प्रकाश, उसका चौदहवां समुल्लास में इस्लाम का खंडन आया। इससे पहले विश्व में कभी किसी ने चिंता ही नहीं की और ये निश्चित रूप से होनी चाहिए थी। <clears throat> इस्लाम की धारणा क्या है मैं बताना चाहूँगा। मोहम्मद ने तौहीद यानी अल्लाह एक है, उसमें कोई सम्मिलित नहीं है, कोई देवी देवता किसी प्रकार का कुछ नहीं है। मोहम्मद उसका पैगंबर और कुरान उसकी किताब, ये तौहीद का आधार है। इस पर पहले दिन से जब ये घोषणा हुई तब से ही विवाद था और शुरू के वर्षों में मक्का में मोहम्मद अपने प्रयासों के बावजूद सौ लोग मुसलमान नहीं बना पाए और इतना विरोध बढ़ा कि मक्का छोड़कर उन्हें मदीना भागना पड़ा, वहाँ सत्ता हाथ लग गई और उसके बाद मारना, लोगों को, लोगों पर हमले करना और सारी चीज़ें आती रहीं। नमाज अल्लाह के बारे में है और उसको पाँच बार दिन में नमाज़ पढ़ी जाए। रोज़ा रखना और हज और तौहीद, नमाज, रोज़ा और ज़कात कि आप मुसलमान हैं तो आपको इस्लाम को टैक्स देना होगा, पैसा देना होगा। ये काम स्टेट का होता है। इस्लाम मूलतः दीन और दौला, यानी अपने जो व्यक्तिगत आचार विचार हैं, जिसे हम धर्म से कई बार जोड़ लेते हैं, वो धर्म नहीं है, दीन और दौला राजनीति ये दोनों अंतर्गुम्फित है, पूरी तरह से आपस में मिली हुई हैं। और उसके उसको चलाया कैसे जाएगा, तो इसका एक हिसाब था। ये चिंतन कुछ गड़बड़ हो सकता है, विरोध हो सकता है इसका, कई लोगों का विरोध हो सकता है, मगर इस चिंतन में एक जो बड़ी समस्या है कि इस्लाम ये मानता है कि वो ही संसार का अंतिम सत्य है और उसके अलावा जो लोग भी हैं वो सब काफिर हैं। जिस जगह इस्लाम नाफिज है, ताकतवर है, काबिज़ है, जो ध्यान रखें संख्या का मामला नहीं है। भारत में आज भी अगर पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, मोटे मोटे तौर पे भारत है, इसके मुसलमान हिंदू मिला दिए जाएं तो भी मुसलमान बहुसंख्या में नहीं है। संख्या का मामला नहीं है, ताकत का मामला है कि वो उस पर हावी है कि नहीं। तो वो स्थिति उनके हाथ में हो तो उस क्षेत्र को दारुल इस्लाम कहेंगे कि वो इस्लामी क्षेत्र है जहाँ पर इस्लाम के नियम नियम लागू हैं। वहाँ रहने वाले नॉन मुस्लिम्स जो जो मुसलमान नहीं हैं उन सबको ज़िम्मी बनकर या लगभग दास जैसी स्थिति, वो अपने ज़िंदा रहने के लिए जजिया देंगे, इस्लाम उन्हें मारे नहीं, सुरक्षा दे, इसके लिए वो टैक्स देंगे। जैसे ये जो दाऊद है बॉम्बे में करता रहा है कि आप बिल्डिंग बना रहे हैं, आप अपना व्यापार कर रहे हैं, आपकी दुकान पर हमला नहीं हो, आपके यहाँ बम ना फेंका जाए, आपको गोली ना मारी जाए, इसके लिए आप प्रोटेक्शन मनी दें। ये इस तरह की घटना है और ये लगातार उनका उस क्षेत्र में होगा। और उसके अलावा बाकी जो हिस्सा है जहाँ इस्लाम नाफिज नहीं है वो दारुल हरब यानी इस्लामी क्षेत्र से अलग वो हिस्सा जहाँ इस्लाम की दृष्टि में जंग चल रही है, युद्ध हो रहा है और हर नॉन मुस्लिम को मार के, खींच के, तोड़ के, दबा के, पैसा दे के, लड़की दे के, जैसे भी हो इस्लामी क्षेत्र में लाना, इस्लाम में कन्वर्ट करना, और इस क्रिया का नाम है जिहाद। लगातार ये काम करना हर मुसलमान का जीवन का एकमात्र लक्ष्य है कि वो जिहाद करता रहे। जो दारुल इस्लाम है वो और दारुल हरब यानी लड़ने का क्षेत्र, इनके बीच में सतत संघर्ष चल रहा है और ये पंद्रह सौ वर्ष से चल रहा है। जहाँ जहाँ इस्लाम जिस काल में भारत पर पहला आक्रमण हुआ 712 ईस्वी में, वो सिंध था। हमारे लिए सिंध था, उसके लिए नहीं था, उसके लिए हिंद ही था। उनके किताबों में वो भारत के काफिरों को मिटाने के लिए भारत आए। उन्होंने भारत पर तब हमला किया जब एक भी मुसलमान नहीं था। वो तब से और उस समय के पत्र पढ़िए कि जो मोहम्मद बिन कासिम ने जवाब दिया है कि सारे जितने बुत खाने थे सब ख़त्म कर दिए गए हैं, मूर्तियाँ तोड़ दी गई हैं, मिसमार कर दी गई हैं और जो ब्राह्मण पूजा करते थे उनके गले में गायें गायें काट के उनकी आंतें लटका दी गई हैं। एक राजा दूसरे राजा पर हमला करेगा, ये क्षत्रिय कार्य है, स्वाभाविक है, इसमें कोई समस्या नहीं है। मगर वो कभी भी साथ में जो किसान हल जोत रहा है, जो अपने बच्चों को बड़ा कर रहा है, दूध दूह रहा है, उस पर हमला नहीं होता था। कभी स्त्रियों पर हमले नहीं होते थे। इस्लाम की दृष्टि में ये सारे काफिर हैं और इन लोगों को ख़त्म करना उसका धर्म है। तो ये एक मूलतः हिंसक माफिया है जो आधिपत्य चाहता है हर स्थिति में कि हमारा वर्चस्व हो जाए। तो वो इस बात को समझे बगैर आप इसके बारे में कोई प्रश्न करेंगे तो मेरा जवाब देना उपयुक्त नहीं होगा। इस बात को समझ लें। अब आप आपका जो प्रश्न है उसे लेता हूँ कि इस्लाम और भारतीय संविधान भारत के लोकतंत्र में सुप्रीम कौन स्थान रखता है? किसी भी स्थिति में भारत यानी क्या, हमने उन्नीस सौ सैंतालीस में जब विभाजन हुआ और बची कुछ ही हमारा राष्ट्र हमें देश मिला, तो इसके लिए नियम बनाए। उन्नीस सौ बावन में हमने कानून बनाए और हमने अब स्वतंत्र संविधान को आत्मार्पण किया कि हम इसके हिसाब से चलेंगे। उसमें मुसलमान भी थे, ईसाई भी थे, यहूदी भी थे, या मान लीजिए कि वो थे, क्योंकि उनका नेतृत्व तो संसद में था नहीं। इस्लाम पर जो नेतृत्व करने वाला वर्ग है वो अलग है, वो सामने नहीं आता, ये उसकी शक्ति है, कभी वो सामने पड़ते ही नहीं आपके। तो माना ही जाता है कि उन सबने किया, तो उससे ऊपर सुप्रीमेसी तो किसी की नहीं हो सकती, संभव नहीं है। मगर इस्लाम एक ऐसी विचारधारा है जो अपने आप को अंतिम सत्य मानती है, उस पर वो डिस्कस ही नहीं करते, बात ही नहीं करते। वो तो कि जो इसे नहीं मानता उसे काट डालो। क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में कत्ल करो, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में जिहाद करो, ये उनके नारे हैं और ये कोई दबे छिपे नहीं है। जहाँ जहाँ इस्लामी शक्ति आज बीसवीं शताब्दी में अफ़गानिस्तान में तालिबान आए, आईसिस आई, दाइश आया, और जो है इन लोगों के झंडों पर ये नारे लिखे हुए हैं। ओसामा बिन लादेन ने, जो बहुत बड़ा व्यापारी परिवार का था सऊदी अरब में, उसने वहाँ के शेख को पत्र लिखा और उस पत्र को की नोटिंग भेजी अमेरिका के प्रेसिडेंट को भी कि झगड़ा इसी बात का है कि संसार में सच्चाई सत्य किसके पास है।
इस्लाम के पास ही सच है और उसके अलावा जो कुछ है वो सब नष्ट करने के योग्य है। ये शक्ति का मामला नहीं है। जैसे कई बार लोग कुछ वामपंथी हैं जो इस तरह सी बातें करते हैं कि भारत में जो आक्रमण हुए वो मंदिरों पर इसलिए हुए कि उसमें पैसा था। चलिए मान लेते हैं, नालंदा के विश्वविद्यालय में वहाँ किसके पास पैसा था? गरीब भिक्षु थे जिनके पास एक कंथा ओढ़ने का और एक चटाई बिछाने की थी। इन्हें मारने का क्या कारण था? तक्षशिला के लोगों को मारा, वहाँ कौन सा धन था? तो ये मामला धन का नहीं है और इन लोगों के पत्र हैं। जैसे आपको आश्चर्य होगा ही जान के कि महमूद गजनवी, जिसके बारे में हम सबको ये कहा जाता है, बताया जाता है कि चौदह बार उसने भारत पर आक्रमण किया। महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण के भारतीय इतिहास में एक लाइन कहीं नहीं है, कहीं नहीं है कोई उल्लेख। ये श्रौत परंपरा है जो हमें सुनकर पता लगी है, अन्यथा हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट इसका रिकॉर्ड नहीं है। इसका रिकॉर्ड ईरान के पास है, जहाँ से वो हमला करने आया था। उसके रिकॉर्ड में है कि सोमनाथ के पुजारियों ने कहा था कि तुम जितना चाहे धन ले, मूर्ति मत तोड़ो। तो उसने कहा मैं बुत फरोश नहीं हूँ, मूर्ति बेचने वाला नहीं हूँ, बुत शिकन हूँ, बुत तोड़ने वाला हूँ। तो वो मामला सारा शिर्क और कुफ्र और ईमान और इन सब के झगड़े का है। वो किसी की सुनते ही नहीं, मानते ही नहीं। वो इस पचड़े में नहीं है कि सुप्रीमेसी इसकी, मेसी किसकी है, वो बात ही नहीं करते इस पर। उनकी बड़ी स्पष्ट बात है कि हम, हम जो कह रहे हैं वो सच है। यानी एक वो क्या नाम, पुतली बाई या फूलन देवी ये तय करेंगी कि न्याय व्यवस्था क्या है, और वो इस पर बात भी नहीं करें, किसी की सुने नहीं, जो मर्जी है कहें और हम मानने के लिए बाध्य हैं। तो ये प्रश्न उनके संदर्भ में मेरे लिए रिलेवेंट है, उनके संदर्भ में बिल्कुल इरिलेवेंट है। वो सुनते ही नहीं, मानते नहीं, बात ही नहीं करते। उनके पास तो एक ही तर्क है कि वी आर द बॉस, हमारे पास ही सच है, बस, इससे आगे सुनते ही नहीं।
आपने बड़ा गंभीर प्रश्न और उसका बड़ा ही विस्तृत उत्तर जो दिया है, उससे हमारे व्यूअर्स को काफ़ी कुछ समझ में आया होगा कि भारत के संविधान का क्या स्थान है इस्लाम की नज़र में, इस्लाम के नज़रिए में। इससे मिलता जुलता ही मेरा दूसरा प्रश्न है आपके लिए, क्या भारत के संविधान का भारत में सही मायने में कुरान के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो क्या पालन हो पा रहा है?
आपका ये प्रश्न मैं कुछ घटनाओं से इसका उत्तर देना चाहूँगा।
बॉम्बे के आज़ाद मैदान में एक रैली हुई। उसके फोटोग्राफ्स बहुत चर्चित हुए कि वहाँ पर जो सैनिक बलिदान हुए थे, उनके लिए एक शहीद स्मारक बना हुआ था। शहीद शब्द का बहुत गलत अर्थ लिया जाता है। शहीद का जो सही अर्थ है, जिसने islam के लिए लड़ते हुए जान दी, वो शहीद है। जो राष्ट्र के लिए, देश के लिए लड़ते हुए बलिदान हुआ, उसको शहीद वे नहीं है। ये फालतू की बात है, उसको वो सिर्फ़ वो वो बलिदान होता है राष्ट्र के लिए। शहीद का मतलब islam के लिए जान देने वाला होता है। तो वहाँ जो शहीद स्थल था, बहरहाल जो नाम दिया था, उसको लोग तोड़ रहे हैं, लातें मार रहे हैं। उस, उसने क्या बिगाड़ा? आप सामान्य रूप से देखिए, अब ये कम हो गया है गुजरात दंगे के बाद से। अन्यथा ये नॉर्मल बात थी उत्तर प्रदेश में, बिहार में, मध्य प्रदेश में कि कोई जुलूस निकलेगा हिंदुओं का तो उस पर मस्जिद से पथराव हो जाएगा। कोई यात्रा निकल रही है या अभी दिल्ली में जो दंगा होता, इस वाला नहीं, इससे पहले जो दिल्ली में दंगा हुआ था वो ये था कि नवरात्र की चौकी बैठी तो चौकी क्यों बैठी है? इसके डॉक्यूमेंटेड मैं आपको तो उल्लेख दे सकता हूँ, तथ्य दे सकता हूँ कि मोहम्मद ने स्वयं ईद के मौके पर मस्जिद में ढोल बजवाए थे और आयशा से कहा था कि जाके सुनो, देखो उस जुलूस को। मैं इसके उल्लेख दे सकता हूँ, तथ्य दे सकता हूँ कि मस्जिद के अंदर सारे काम हुए, ऐसा नहीं है कि कोई नहीं, ये नई बात है, मगर यहाँ पर विरोध है। क्यों विरोध है? उनके जहन में बिल्कुल साफ है कि वो 24 घंटे यही सोचते हैं कि वो कुफ, वो शैतानों से भरी दुनिया में, काफिरों से भरी दुनिया में है और इसको नष्ट करना है। उनके सारे नियम कानून इसी हिसाब से चलते हैं। और भारत में डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी दुर्भाग्य से, मगर ये सच है, विश्व भर में इस्लामियों का टूल बनी हुई है। हर कॉन्स्टिट्यूंसी में लाख, डेढ़ लाख, दो लाख वोट होते हैं, सबकी जीप लपलपाती है उस डेढ़ दो लाख वोटों के लिए। डेढ़ लाख वोट अपने हाथ में आएँगे क्योंकि वो एन ब्लॉक वोट करते हैं। मैं एक कानूनी पक्ष पुराना बता रहा हूँ, आपका नया नहीं मालूम, मगर पहले जब ये वोटिंग होती थी और आधार कार्ड सबसे ये कार्ड नहीं बने थे तब तक की बात, नियम था कि 90% से अधिक कहीं वोटिंग होगी तो उस क्षेत्र को वैसे ही कि इस पर बूथ कैप्चरिंग हुई मानकर निरस्त कर दिया जाएगा। इसका एक अपवाद था, मुस्लिम पोलिंग बूथ होंगे तो वहाँ ये नहीं चलता था। मैंने स्वयं छियानवे सत्तानवे परसेंट तक वोट पड़ते देखा है मुस्लिम एरिया में। वो बहुत चौकन्ने लोग हैं, तो सारा का सारा एन ब्लॉक वोट पड़ता है। ये उनकी इनबिल्ट गुणवत्ता है। क्षमा करेंगे, इसमें नाम ध्यान नहीं आ रहा। उनकी पत्नी बरेली से लड़ी, तो मैं वहाँ था। एक बुढ़िया यानी बुढ़ा, आँखें नहीं उसी डंडा टेकता, वो दीन भाई को एक पर्ची डालाऊं करता वो चला जा रहा था। उसे ये तक नहीं पता था कि यहाँ दीन भाई लड़ ही नहीं रहा है, दीन बहन है, मगर उसका वोट दीन के लिए जाए, ये उसके दिमाग में है। तो सबको मन करता है कि डेढ़ दो लाख वोट ये प्लस ये हो गए, अब पचास हजार प्लस करने हैं, इनको इकट्ठा करना है। कोई मुलायम सिंह या लालू यादव या मायावती भारत में ही नहीं है, वो लंदन में भी बैठे हैं, वो फ्रांस में भी हैं, वो जर्मनी में भी हैं, वो अमेरिका में भी हैं। ट्रंप से जो पहला प्रेसिडेंट था वो बेसिकली वहां का मायावती था। सारे इस्लामी उसके फेवर में इकट्ठे हो गए। अभी जो बिडेन जीता है, अमेरिका के सारे इस्लामी उसके पक्ष में काम कर रहे थे कि ट्रंप इस्लाम के लिए खतरा बना हुआ है। पिछले प्रेसिडेंट ने, ओबामा ने अरब कंट्रीज में जाकर कहा कि ये जो इस्लाम के गलत प्रचार करने वाले हैं, जो आतंकवादी हैं, इनको नष्ट करना होगा। इस्लाम का गलत प्रचार, वो जो कुछ कह रहे हैं उसकी पुष्टि वो कुरान से करते हैं कि नहीं? उनके झंडों पर कुरान की आयतें काफिरों को मारने की हैं कि नहीं? वो जब भी ये काम कर रहे हैं, अभी कुछ साल पहले, तीन चार साल पहले तो बहुत सारे व्हाट्सएप आ रहे थे कि वो पिंजरे में सैनिकों को, बच्चों को, यज़दी बच्चों को बंद करके पेट्रोल डाल के आग लगा रहे हैं, कटर से उनके गले काटे जा रहे हैं, समुद्र के किनारे हत्याएं की जा रही हैं। वो वीडियो बनाने के लिए कोई बाहर से लोग नहीं आए थे, वो स्वयं बना रहे थे। और सारे वीडियो में खास बात थी, अल्लाह अकबर के नारे। किसी की गर्दन काटता है कोई या आ, कोई जल्लाद फांसी चढ़ाता है तो उसमें ईश्वर सर्वशक्तिमान है के नारे लगते हैं। अल्लाह अकबर क्या है? वो कुफ्र मिटा रहे हैं। उसके बावजूद ओबामा ये कह रहा है, सुनने वाले हंसते हैं अंदर से कि ये गधा है। हम जो ये बातें कर रहे हैं इस्लामी खूब समझते हैं, वो स्ट्रेटजी बड़ी फास्ट है। तो उनके बिल्कुल स्पष्ट है, हमारा संविधान उनके पक्ष में काम कर रहा है। हम नहीं, हम सोचें कि हम उनके, वो हमारे हिसाब से चलेंगे, वो बिल्कुल स्पष्ट है कि वो आपको चला रहे हैं। जैसे एक उदाहरण आपको, रामकृष्ण मिशन, स्वामी राम रामकृष्ण देव परमहंस का, उनके बाद की सारी परंपरा, इसमें एक भी कभी मुसलमान नाम सुना है कहीं किसी ने? सारे हिंदू हैं। रामकृष्ण मिशन ने इसका दावा किया, कोर्ट में गया कि हम हिंदू नहीं हैं। कारण, भारत के संविधान में यह है कि कोई भी अल्पसंख्यक अपना संस्थान खोल सकता है। कुरान पढ़ाने के लिए, बाइबल पढ़ाने के लिए वो अपने संस्थान खोल सकते हैं। मैंने अपनी आंखों से, किसी और की बात नहीं करता, देवबंद में कोई, ये बत्तीस साल पुरानी बात है, एक छोटी सी दुकनिया, उसके अंदर तीन मेडिकल कॉलेज चलते देखे हैं, कुछ नहीं है उनके पास। आप पैसा <laughs> दीजिए, डिग्री ले लीजिए, क्योंकि अल्पसंख्यक को अधिकार है और बाकी संस्थाओं पर टैक्स पड़ेगा। तो रामकृष्ण मिशन क्या करे, उस टैक्स को बचाने के लिए उसने दावा किया कि हम हिंदू नहीं हैं।
जैन परंपरा के आचार्यों ने इसके लिए प्रस्ताव भेजे कि हमें हिंदू हमें हिंदू न माना जाए, क्योंकि हिंदू कोड बिल पर यह नियम बना था कि भारत में हिंदू कौन है, ये कैसे तय होगा, तो हिंदू कोड बिल कैसे लागू होगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने व्यवस्था दी थी कि भारत में जो भी मुसलमान, ईसाई, पारसी, यहूदी, इन चार नहीं है वो हिंदू है, और वो यदि ये कहता है कि वो हिंदू नहीं है तो ये सिद्ध करना उसका काम है कि हिंदू वो क्यों नहीं है। तो भारत का संविधान तो बंदी बना पड़ा है, वो अपनी मर्जी से जैसे चाहे कराते हैं और हम करते हैं। तो संविधान कुरान के हिसाब से चल रहा, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। भारत की दुर्गति यही है कि यहाँ पर नियम ही ऐसे बने हुए हैं और उनका हिसाब किताब है, मगर अंतर आया इसमें, दो रायनी के अंतर आया है। अब पिछले कुछ सालों से किसी ने इफ्तार पार्टी सुनी है? इफ्तार पार्टी होती थी, दौड़ दौड़ के सारे आते थे। काफिरों को से दोस्ती न करो, कुरान में आयते हैं, बाकायदा स्पष्ट आयते हैं। कुरान में काफिरों से दोस्ती नहीं करो, मगर हिंदुस्तान के चौके उन्हें यूज करना है, नियम बनवाने, कानून उन्होंने बहुत अपने हिसाब से बनवाए हैं और ये ये है।
ने हमारे दूसरे प्रश्न का जवाब दिया। तीसरा प्रश्न भी कुछ इन्हीं सवालों से संबंधित है। क्या भारत को सेकुलरिज्म को अपनाना चाहिए, अपनाए रखना चाहिए, या ऐसी क्या प्रतिबद्धता है कि भारत सेकुलरिज्म के दायरे में बंधा रहे?
ये बड़ा मज़ेदार प्रश्न है और मेरी बात की दूसरे प्रश्न की पुष्टि इससे होती है। भारत के संविधान में सेकुलरिज्म का कोई स्थान नहीं था। पिछहत्तर से सतहत्तर जब तक इमरजेंसी लगी, ये अमेंडमेंट तब हुआ जब विपक्ष नहीं था, सारे लोग जेल में थे। इस्लामियों ने इसको जुड़वा लिया, इंदिरा गांधी ने जोड़ दिया। ये जो प्रतिबद्धता है सेकुलरिज्म, आखिर संविधान में कोई बदलाव होगा तो इसकी बहस होगी ना, इसके पक्ष विपक्ष में बहस होगी और उसके बाद वोट पड़ेंगे। तो ये तो एक ऐसी लड़ाई थी जिसमें एक तरफा था, इधर इधर ही सब कोई थे, दूसरी तरफ कोई था ही नहीं। तो सेकुलरिज्म का जो इजाफा हुआ, ये बढ़ावा दिया गया, ये बेसिकली इमरजेंसी में तब दिया गया कि जब कांग्रेसी नेताओं, और कांग्रेस का भी हाल क्या था, इंदिरा इज इंडिया कहने वाले लोग नेता थे, सब तलवे चाट रहे थे, उस समय में ये हुआ है। ये इस पर कभी बहस नहीं हुई, तो इसे मानने की बाध्यता हमारी है ही नहीं, मगर कानून का हिस्सा है। सेकुलरिज्म तो कांग्रेस के लोगों ने तब डाला और इस्लामी ने डलवाया उनसे। ये ये एक ऐसी चीज है कि जिस पर सामान्य समाज का, राष्ट्र का तो मत लिया ही नहीं गया था। ये तो एक थोपा हुआ मामला है, इसे मानने की कोई बाध्यता नहीं होनी चाहिए, मगर कानून है, इसे चैलेंज जरूर किया जाना चाहिए।
बिल्कुल सही कहा आपने। संवैधानिक तौर पर देखा जाए तो सेकुलरिज्म भारत की संसद में वोटिंग के आधार वोटिंग के आधार पर पास हुआ, ऐसा कोई भी तथ्य अभी तक नहीं है। उसे उस इमरजेंसी के दौर में भारतीय संविधान में जोड़ दिया गया। बिल्कुल आपने सही दिशा दी है। मैं अपने पांचवें प्रश्न की ओर बढ़ता हूं। इस्लामिक विषयों को संविधान से अलग भारत में स्थान देने का क्या अर्थ है? क्या
इस्लामिक नियमों को संविधान से अलग भारत में स्थान देना, ये प्रश्न आपको सूझा, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है और गंभीर बात है। आज जो भारत की पीढ़ी सामने आ रही है उसको तो इसका ध्यान ही नहीं है कि भारत में हो क्या रहा है, क्योंकि ज्ञान मिलने के दो तीन तरीके होते हैं। शिक्षा, शिक्षा में तो है ही नहीं। माँ बाप बताएं, माँ बाप इन विषयों पर चर्चा ही नहीं करते। भारत धीरे धीरे इस्लामी स्टेट बनने की तरफ बढ़ रहा है। विभाजन उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ, बीज कब पड़े उसके? 712 ईस्वी में जब मोहम्मद बिन कासिम ने हमला किया, उसके बाद वहाँ पर लोग भ्रष्ट किए, मुसलमान बना दिए, वहाँ के मंदिर तोड़ दिए गए और उन्हें नमाज रोज़ा ये सब बताया गया। कुछ लोगों ने किया और कोई दस बारह पंद्रह साल के अंदर अरब सारे निपटा दिए गए, सब मारपीट के भगा दिए गए। ध्यान रखिएगा 712 ईस्वी में वो सफल नहीं हुए थे। वो क्षमा करेंगे, 712 ईस्वी में पहले हमला नहीं था, हमले कई हुए थे और कई बार बहुत बढ़िया ठुकाई करके भगा दिए गए थे। मोहम्मद के समय से ही हमले हो रहे थे, सब मार मार के भगा दिए गए थे। 712 में वो सफल हुए थे। उसके बाद उनको फिर मार के निकाल दिया गया। फिर बाद में सब बदलाव आया। बड़े पैमाने पर जो बदलाव आया वो बाबर का था। बाबर भारत में मदरसे लाया था, भारत में इस्लामी शिक्षण की व्यवस्था उसने की। उससे पहले भी आक्रमण होते रहे, मंदिरों पर तोड़ तोड़ होती रही, सब सारे काम होते रहे। आप वो सारा क्षेत्र जो पंजाब पाकिस्तान में चला गया और बंगाल उधर चला गया, ये दोनों क्षेत्र बौद्ध बहुल थे। बौद्धों को चूँकि शस्त्र नहीं थे और चिंतन उनका शस्त्र त्यागने का था, उनको मुसलमान बनाना आसान था, बन गए। इसके बाद दसों साल पंजाब में, बल्कि पचासों साल हिंदू सत्ता रही। कल्पना करें कि महाराजा रणजीत सिंह, जो पंजाब का अंतिम बड़ा शासक है, वो एक दिन घोषणा करे कि एक महीने के अंदर मेरे राज्य के सारे मुसलमान या तो चले जाएं या हिंदू बन जाएं। और मैं यहाँ स्पष्ट कर दूं, पेहवा के जैसे हरिद्वार के ब्राह्मणों के पास पोथे होते हैं जिनमें हमारे पूर्वजों का इतिहास होता है, पंजाब के लोगों का पेहवा में है। पेहवा के ब्राह्मणों के पास रिकॉर्ड है कि महाराजा रणजीत सिंह का अंतिम संस्कार जाट राजा की तरह हुआ है, सिख राजा की तरह नहीं हुआ है, वो जाट राजा की तरह उनका संस्कार हुआ है। तो वो घोषणा कर दें कि एक महीने के अंदर या तो वहाँ के सारे मुसलमान देश छोड़ दें या हिंदू बन जाएं, अन्यथा दंडित करूंगा। तो क्या 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान बनता? पाकिस्तान तो इसीलिए बना ना कि वहाँ रहने वाले मुस्लिम समाज ने, उनके नेतृत्व ने तय किया कि हम हिंदुओं के साथ नहीं रहेंगे, जो कि इनकी संख्या अधिक है, डेमोक्रेसी आ रही है, हम पर हावी हो जाएंगे। islam स्वभाव से दूसरे के साथ नहीं रह सकता। तो जहां जहां संख्या का बदलाव हो रहा है, डेमोग्राफिक चेंजेस हो रहे हैं, वो सारा क्षेत्र इस्लामी बनता जा रहा है। कश्मीर अभी तो 20 22 25 साल हुए कश्मीर से हिंदुओं को निकले, मगर उसकी तैयारी तो सैकड़ों साल से हो रही थी। जहां जहां हिंदू पीछे हट रहे थे या समाप्त हो रहे थे या मुसलमान बन रहे थे, शेख अब्दुल्ला के दादा का नाम, उसके परदादा हिंदू थे, कोई बहुत पुरानी बात नहीं है। इकबाल जैसा जो islam का बेसिक जनक है, इसका बाप हिंदू था, ये मुसलमान पहली पीढ़ी का है। तो जहां जहां इस्लामी बन रहे हैं वहां वहां वो क्षेत्र, पूज्य सावरकर जी ने कहा था कि कोई व्यक्ति जब धर्म बदलता है तो केवल एक व्यक्ति मुसलमान नहीं बनता, एक कम होता है और एक शत्रु बढ़ता है। ये धर्मांतरण नहीं है, राष्ट्रांतरण है। क्योंकि islam की मांग ये साम्राज्यवादी हैं। किसी का मुसलमान बनने का मतलब है कि अब उसके पूर्वज ही बदल गए, वो मक्का मदीना की तरफ देखेगा, उसके सारे संस्कार बदल जाएंगे, वो यहाँ की पीढ़ियों से, यहाँ की ज़मीन से, यहाँ की संस्कृति से अपने आप को काट देगा। तो ये जो लगातार बदलाव हो रहा है, जहाँ जहाँ ऐसा बदलाव हो रहा है, वो पर सारा क्षेत्र इस्लामी बनने की तरफ है। बंगाल में स्थिति आ रही है, गांव में जहाँ जहाँ बहुसंख्यक हो गए हैं मुसलमान, वहाँ से हिंदू छोड़कर जा रहे हैं। <clears throat> आपने देखा होगा टीवी पे, अखबारों में आता है। मुझे, मेरा तो मन करता है कि इनकी ठुकाई लगाई जानी चाहिए कि वो कि साहब गांव गली में मुसलमान बदमाशी कर रहे हैं तो उन्होंने बोर्ड लगा दिया कि घर बिकाओ, हम छोड़ के जा रहे हैं। कहाँ तक जाओगे? कोई सीमा है? दीवार से पीठ लगी हुई तो पीछे हटते जाओगे। बिल्ली भी कोने में घिरती तो पंजा मारती है, तुम्हें पंजा मारना नहीं आता? तुम्हारी लड़ाई लड़ने कोई और आएगा, मकान बेच देंगे। इनकी ठुकाई होनी चाहिए, चप्पलें बजनी चाहिए इन कमबख्तों पे जो ऐसी हरकतें करते हैं। आखिर अगर बच के भी भागोगे तो क्या होगा? और मैं, मेरी बात कई बार कठोर भी लग सकती है। कमलेश तिवारी जी का, की हत्या हुई अभी कुछ ही समय हुआ है, तो कुछ मित्रों ने मुझे आग्रह किया कि आप पीछे हट जाइए, छिप जाइए, अब आप, आपका नंबर आ रहा है।
मैंने उनसे प्रश्न पूछा कि वीरगति को तिलांजलि दे दी है, कमलेश तिवारी मर गए, ठीक बात, उनके कारण समस्या आएगी, उनकी पत्नी को, माँ को, उनके बच्चों को कुछ कठिनाई आएगी, ठीक बात। कमलेश तिवारी ने कोई चंद्रगुप्त विक्रमादित्य नहीं पैदा किया था कि जिसके लिए पूरा राज्य का क्या होगा, नहीं होगा समस्या, ठीक है भाई झेलेगा, मगर अगर मरेंगे नहीं तो क्या होगा? पंद्रह सौ साल जिंदा रहेंगे। आज हम मर गए तो क्या होगा? मुझे कोई मार देगा तो क्या होगा? वीरगति को तिलांजलि दे दी हमने। इतने इतने स्वार्थी हो गए कि हम केवल इस, इस बात पर जिएंगे कि हमें कोई मार ना दे, और दूसरा मारने वाला क्या करेगा? वहां से एटम बम फेंकेगा तीन, तीन सौ किलोमीटर दूर से आके, जो मेरे चाकू मारेगा वो मेरे दो फुट दूरी पे आएगा ना, तभी तो मारेगा। तो भाई साहब मैं भी तो उस, अगर उसके दो फुट दूरी पर हूं तो वो भी तो मेरे दो फुट पास होगा। मैं क्या करूंगा? चूड़ी मैं पहन के बैठूंगा, कीर्तन करूंगा? किसी के मन में ये नहीं सोचता। तैयारी तो कीजिए, क्या अंतर है? अगर वो उत्पात कर रहा है तो आपसे क्यों जवाब नहीं दिया जाता? कम से कम थाना कचहरी तो करो, पुलिस में तो जाओ, अखबार लगा, बोर्ड लगा दिया कि घर बिका हुआ है। राष्ट्र के लिए, धर्म के लिए, अपने परिवार के लिए अगर किसी की पत्नी से कोई बदतमीजी करे तो स्वाभाविक मारेगा कि नहीं उसको, झगड़ेगा कि नहीं, निश्चित रूप से संघर्ष करेगा। धर्म के लिए संघर्ष करना किसी और का काम है। बीवी की रक्षा तेरी, वो तेरी जिम्मेदारी, और राष्ट्र की रक्षा, ये तो कोई बात ही नहीं हुई। हम पीछे क्यों हट रहे हैं? कोई वजह तो हो। हम संख्या में भी पांच गुना, मगर उसके बावजूद ये हमारे पल्ले नहीं पड़ता। तो पौरुष का कोई विकल्प नहीं है। पौरुषवान बनिए, तेजस्वी बनिए, राष्ट्र के लिए सन्नद्ध होइए। लोहा लेना है, निश्चित रूप से लेना है, तो लोहा है आपके पास, इसकी व्यवस्था कीजिए। ये कोई बड़ी बात नहीं है। प्राण चले जाएंगे, चले जाएंगे, उसमें कौन सी आफत है।
बड़ा ही फैलाव वाला और दिशा देने वाला <clears throat> पूरे हिंदू समाज को, भारत को, भारत के लोगों को, सभी संप्रदायों को दिशा देने वाला आपने जवाब दिया है। अब अंत में कंक्लूड करते हैं, क्या अलगाववाद की मुख्य वजह को आपने इसमें चिन्हित नहीं कर लिया है? क्या उस वजह को चिन्हित करने के बाद क्या उसका निर्मूलन नहीं होना चाहिए? मेरा ये अंतिम प्रश्न है आपसे।
आपके प्रश्न में ही उत्तर छिपा हुआ है। लोगों की शायद जानकारी में नहीं है, रूस जो अब रूस बचा है, जो कज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, ये सब उससे निकल गए हैं, मगर जो अब रूस बचा है, लोगों की जानकारी में नहीं है कि वहाँ भारत जैसी स्थिति है। यानी बीस परसेंट के आसपास इस्लामी हैं। पुतिन साहब का अभी साल डेढ़ साल पहले का स्टेटमेंट है, जिनको शरिया चाहिए वो वहाँ चले जाएं जहाँ शरिया है। रूस एक विशेष संस्कृति, एक विशेष प्रकार की विचारधारा, जीवन शैली का देश है। आपको ये पसंद नहीं है तो जहाँ आपको आपकी प्रिय चीज़ें हैं वहाँ चले जाइए। सीधी सी बात है और ये सोचने की बात है, विश्व भर के सोचने की बात है। आप तीन चार साल पहले एक बड़ी, एक फ़ोटो छोटी सी कि इटली के तट पर एक नाव बह के आई थी, उसमें एक बच्चा मरा हुआ पड़ा है, बड़ी चर्चा हुई थी उसकी। सीरिया से कुछ लोग भाग के निकले थे, वो नाव पलट गई थी या कुछ हुआ, मर गया। जर्मनी की जो उस समय चांसलर थी, उन्होंने बड़ी अपनी संसद में दहाड़ी कि ये समय सारे यूरोप को अपनी मान्यताओं पर ध्यान देने का है, हमारे होते हुए ये कैसे हो गया। मैं उस महामूर्ख बौड़म महिला से पूछना चाहता हूं, कोई वहां पहुंच सके, अन्यथा जिन लोगों की समझ में आ रहा है वो तो देखें। सीरिया के लोग, इराक के लोग, यमन के लोग गृह युद्ध में फंस गए, वहां से वो भागे और भागकर कहां गए? सऊदी अरब, जिसके पास पांच लाख टेंट हर समय एयर कंडीशन तैयार हैं, क्योंकि सऊदी अरब अगर आज पेट्रोल खत्म हो जाए, डीजल खत्म हो जाए, तो सऊदी अरब की इकोनॉमी कहीं नहीं जाने वाली। उसको बहुत बड़ा पैसा हज से, और हज एक विशेष मौसम में होता है, महीने में होता है, बाकी समय उमरा चलता है, लगातार ये होता है। इतना बड़ा बिजनेस है, वर्ल्ड के जितने बड़े फाइव स्टार होटल होने की शर्त है कि उसमें बार होना चाहिए, मगर उनके लिए छूट दी गई है, वहां पर बार नहीं होता। सारी दुनिया की होटल्स की जितनी चेन सब मक्का मदीना के आसपास हैं, सारी दुनिया से पैसा उनके पास आता है। पांच लाख टेंट वहां पर स्थायी रूप से लगे हुए हैं। एक आदमी न तो वहां गया और न सऊदी अरब ने बुलाया कि मेरे दीन भाइयों आ जाओ। वहां शरिया था, हलाल गोश्त था, बुरका था, जो आपको चाहिए वहां था। तो इटली क्या करने गए थे? क्यों? ये इस्लाम का प्रसार है कि वो जहां जहां नॉन मुस्लिम एरिया वहां घुसेगा और फिर उसको अपने नियमों के हिसाब से बात करेगा। हमको हलाल गोश्त चाहिए, भाई साहब यहां क्यों आ गए? जहां हलाल गोश्त हमारा शरिया चाहिए किस लिए? लंदन में शरिया क्यों चाहिए? आप सीरिया से निकले थे तो बगल में ईरान था, वहां चले जाते। शिया नहीं जाना तो सऊदी अरब था और दुनिया भर कंट्री थे। तो ये जो ये ये इस्लाम के मूल में है कि वो गैर मुस्लिम क्षेत्रों में जाएगा, जिहाद करेगा, ज़मीनें पकड़ेगा, वहाँ फिर विवाह करेगा, उन्हें मुसलमान बनाएगा, अपनी संख्या बनाएगा और उसके बाद अपने नियमों की बात करेगा। उसके स्वभाव में ही अलगाववाद है।
वो किसी दूसरे के साथ रह ही नहीं सकता। तो इसे चिन्हित करने जैसा नहीं है, वो तो उसका हिस्सा है। काफिरों को मारने की बात लेकर जाएगा। एंटवर्प डायमंड की सबसे बड़ी बड़ा शहर है। एंटवर्प में मेरे कई मित्र हैं, वो बताते हैं कि मुस्लिम रोड्स पे खड़े रहते हैं और वहाँ से निकलने वाली औरतों और आदमियों को ऐसे घूरते हैं जैसे उनकी जगह पर कोई घुसपैठिया आ गया हो। एंटवर्प की स्थिति है। फ्रांस अब एक गंदा देश हो गया है। जो दिल्ली में जामा मस्जिद के आसपास कूड़े कचरे का हाल है ना, वो पेरिस का हाल है। उसको पूरे को तब्दील कर दिया। लंदन के कुछ इलाकों में जहाँ पर मुस्लिम बहु एरिया है, वहाँ कानूनी रूप से, कानूनी रूप से, व्यक्तिगत नहीं, कानूनी रूप से शरिया नाफिज हो गया है। वो काले झंडे वो सारी दुनिया में फैला रहे हैं। तो अलगाववाद तो उसका हिस्सा है, वो लगातार ये करेगा ही करेगा, इसमें किसी को संदेह नहीं होना चाहिए। हुआ क्या कि जर्मनी की जो मूर्ख महिला है, है क्या कि पिछले कोई 40-50 साल से नारी मुक्ति का आंदोलन वामपंथियों ने चलाया, चल गया, लोगों ने फिर विवाह नहीं किया। मैं को परिवार तोड़ने की बात की, मैं को बहुत आग्रह किया कि इंडिविजुअल के राइट्स होने चाहिए, लेडी की बॉडी पर किसका राइट है। परिवार टूट गया, बच्चे पैदा नहीं किए। आपको ध्यान होगा कि पिछले दो साल, साल भर में इटली में बहुत सारे लोग मारे गए हैं कोरोना के कारण। ये बात लोगों के सामने नहीं आई है कि सारे सेवेंटी प्लस के लोग हैं वो। ये वही लोग हैं जिन्होंने कोई आवश्यकता महसूस नहीं की कि नई पीढ़ी पैदा की जाए। बुढ़ापा था, झटक गए। तो अब फ्रांस की, जर्मनी की, ब्रिटेन की, इटली की स्थिति आ गई है कि जो ऑड जॉब्स हैं, प्लम्बिंग कौन करेगा, छोटे मोटे जो काम हैं वो कौन करेगा, गार्डनिंग कौन करेगा, गाड़ी कौन चलाएगा, ये सारा एक वैक्यूम खड़ा हुआ है। क्यों? अपनी नई पीढ़ी नहीं है, शहर खाली पड़े हैं। इटली अपने गांवों में, ऐसे गाँव हैं बसने के लिए पैसे दे रहा है कि आ जाइए हम लोग देंगे। उसका कारण ये है कि वहाँ पर नई पीढ़ी आई नहीं है। उस गैप को भरा इन लोगों से। इसकी चिंता नहीं की कि 18-20 साल से लेकर 35 साल की उम्र के देश में आपने 5 लाख लोग ले लिए, इनकी सेक्सुअल नीड का क्या होगा? ये वो हैं जिन्होंने जीन्स पहने महिला नहीं देखी, जिन्होंने स्कर्ट पहने लड़कियाँ नहीं देखी, जो पिकनी पहनने वालों को जानते ही नहीं। वो तो ये सोचते हैं कि ऐसा कोई लिबास पहनने वाले को तुरंत वहीं सेक्स के लिए आमादा कर लो, क्योंकि यूरोप नहीं देखा उन्होंने। उन्होंने जो पोर्नोग्राफिक मूवी हैं ये सारी देखी हैं, तो उसकी वजह से उनके दिमाग ऐसे बने। नतीजा अब जर्मनी में तहर्रुश हो रहा है। तहर्रुश एक इस्लामी प्रक्रिया है जिसमें गैर मुस्लिम औरत को घेर कर रेप किया जाता है। एक साथ 400 लोग उसके ऊपर सर्कल बनाए हुए हैं, बाहर वाले अलग हंगामा मचाए हुए हैं, दूसरे सर्कल, तीसरे अंदर ही सारा हो रहा है। वहाँ तहर्रुश की घटनाएँ हो रही हैं।
यूरोपियंस परेशान हैं कि ये हो क्या रहा है, मगर ये तो आपने न्योता दिया था। सोचना चाहिए था कि 20 से लेकर 40 साल की उम्र के 35 साल की उम्र के लोग भर लेंगे तो ये ये आपके जीवन दर्शन के लोग नहीं है, ये क्या सोचेंगे, क्या खान पान है इनका। अब वो कह रहे हैं उन्हें हलाल चाहिए, उन्हें मस्जिदें चाहिए। अब ये डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं, उन्होंने कहा ठीक है मस्जिद बनाएँगे, मगर मस्जिद भी तो यही करेगी। अजान बेसिकली है क्या? अल्लाह की राह में आओ। अल्लाह क्या कह रहा है? वो यही सारी बातें तो कर रहा है। उस चिंतन को पूरी तरह से वाइप आउट किए बिना बदलाव नहीं आने वाला। वो तो समस्या की समस्या है ही, समस्या की जड़ ही इन सारे चिंतन में है। तो अलगाववाद तो होगा ही होगा, स्वाभाविक है।
धन्यवाद तुफैल जी, बहुत ही विस्तार से हमारे सारे प्रश्नों के जो मन में हमारे दर्शकों की इच्छाएँ रही होंगी या प्रश्न रहे होंगे, उनके आपने जवाब दिए। और मैं समझ रहा हूँ कि हमारे दर्शकों को एक एक सवाल का जवाब मिला है और दिशा मिली है कि भारत का संविधान कब तक किस दिशा में जा रहा है, कितना महत्वपूर्ण है भारत के लोगों के लिए। ये निर्णय करने का समय है, भारत के लोगों को तय करना है, संविधान ही चाहिए या जो चल रहा है वो सब चाहिए। जय हिंद, जय भारत।